जीवन एक गणित नहीं, गणित से ज़्यादा एक पहली है, और नहीं जीवन एक तरक ब्यवस्था है, तरक ब्यवस्था से ज़्यादा एक रहस्य है। गणित का मार्ग सीधा साफ है, पहली सीधी साफ नहीं होती, और सीधी साफ हो तो पहली नहीं हो पाती, और तरक की निस्पतियां बीज में ही छुपी रहती है। तरक किसी नई चीज को कभी उपलत नहीं होता, रहस्य सदा ही अपने पार चला जाता है। अला उस से इन सुत्रों में जीवन के इस रहस्य की बिविचना कर रहा है। इसे हम दो तरह से समझें, एक तो, हम कल्पना करें कि एक व्यक्त की एक सीधी रेखा पर ही चलता चला जाए। तो अपने जगे कभी वापिस नहीं लौटेगा। जिस जगे से यातरा सुरू होगी, वहां कभी वापिस नहीं आएगा। अगर रेखा उसकी यातरा की सीधी है। लेकिन अगर वर्तुला कार है, तो वो जहां से चला है, वहीं वापिस लौटाएगा। अगर हम यातरा सीधी कर रहे हैं, तो हम जिस जगे से चले हैं, वहां हम कभी भी नहीं आएगे। लेकिन अगर यातरा का पत्थ वर्तुल है, सर्कुलर है, तो हम जहां से चले हैं, वहीं वापिस लौटाएगे। तर्क मानता है कि जीवन सीधी रेखा की भाती है और रहस मानता है कि जीवन वर्तुलाकार है सरकुलर है इसलिए पश्चिन जहां कि तर्क ने मनुस्त की चेतना को गहरे से गहरा प्रभावित किया है जीवन को वर्तुल के आकार में नहीं देखता है और पूरब जहां जीवन के रहस को समझने की कोसिस की गई है चाहे लाउस से चाहे क्रश्न चाहे बुद्ध वहां हमने जीवन को एक वर्तुल में देखा है वर्तुल का आर्थ है कि हम जहां से चलेंगे वहीं वापिस पहुँच जाएंगे इसलिए संसार को हमने एक चक्र कहा है दवील संसार का अर्थ ही चक्र होता है यहां कोई भी चीज सीधी नहीं चलती चाहे मौसम हो चाहे आदमी का जीवन हो जहां से बच्चा यात्रा सुरू करता है जीवन की वहीं जीवन का अंत होता है बच्चा पैदा होता है तो पहला जीवन का जो चर्ण है वो है स्वांस बच्चा स्वांस लेता पैदा नहीं होता है पैदा होने के बाद स्वांस लेता है कोई आदमी स्वांस लेता हुआ नहीं मरता स्वांस छोड़कर मरता है जिस बिंदू से जन्म सुरू होता है जीवन की यातरा सुरू होती है वहीं मरत्यू उखलत होती जीवन एक वरतुल है इसका अगर ठीक अर्थ समझें तो लाउस से की बास समझना आ सकेगी अगर सफलता को तुमने पूरा ले गए तो तुम अपने ही हातों से असफलता बना लोगे और अगर यस के वरतुल को तुमने पूरा खींचा तो यस ही अपयस बन जाएगा यदि जीवन एक रिखा की भाती है तो लाउस से गलत है और अगर जीवन एक वर्तुल है तो लाउस से सही है इस बात पुनिर्भा करेगा कि जीवन क्या है एक सीधी रेखा इसलिए पूरब ने इतहास नहीं लिखा पश्चिन ने इतहास लिखा है क्योंकि पश्चिन मानता है कि जो घटना एक बार घटी है वो दुबारा नहीं घटेगी अन्रिपीटिबल है पृत्य घटना अद्वती है इसलिए जीसस का जन्म अद्वती है दुबारा नहीं होगा और जीसस पुन्रुक्त नहीं होंगे इसलिए सारा इतहास जीसस से हिसाब रखता है जीसस के पहले और जीसस के बाद सारी दुनिया में इतहास को हम नापते हैं ऐसा हम राम के साथ नहीं नाप सकते हैं हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि राम के पुर्व और राम के बाद क्योंकि पहली तो बात यह हमें ये भी पका नहीं कि राम कब पैदा हुए इसका ये अर्फ नहीं है कि हम जो राम का पूरा जीवन बचा सकते थे वो उनके जन्म की पिथी नहीं बचा सकते थे ये बहुत समझने इसी बात है पूरब ने कभी इतहास लिखना नहीं चाहा क्योंकि पूरब की दरश्टी ये है कि कोई भी चीज अद्वती नहीं हैं सभी चीज़े वरतल में वापिस वापिस लोटाती है राम हर यूग में होते रहे और हर यूग में होते रहेंगे नाम बदल जाए रूप बदल जाए लेकिन वो जो मौलिक घटना है वो नहीं बदलती वो पुन्रुक्त होती रहती इसलिए बहुत मिठी कथा है और वो ये कि बालमीक ने राम के जन्म के पहले कथा लिखी पिछे राम हुए ऐसा दुनिया में कहीं भी सोचा भी नहीं जा सकता है राम हुए बाद में बालमीक ने कथा लिखी पहले क्योंकि राम का होना पूरप की दरस्ती में एक वरतोलाकार घटना है जैसे एक चाक गुंता है तो उस चाक में जो हिस्सा अभी उपर था अभी नीचे सला गया फिर उपर आ जाएगा फिर उपर आता रहेगा जैन कहते हैं कि हर कल्प में उनके 24 तिर्थंकर होते रहेंगे नाम बदलेगा रूप बदलेगा लेकिन तिर्थंकर के होने की घटना पुनरुप होती रहेगी इसलिए पूरब ने इतहास नहीं लिखा पूरब ने पुरान लिखा पुरान का अर्थ है वो जो सारभूत है जो सदा होता रहेगा बार बार होता रहेगा इतहास का अर्थ है कि जो दुबारा कभी नहीं होगा अगर जीवन एक वरतल में घूम रहा है तो फिर ये बार-बार हिसाब रखने की जरुवत नहीं कि राम कब प्रदा होते हैं और कब मर जाते हैं राम का होने का क्या अर्थ है इतना ही याद रखना काफी है राम का सारभूत व्यक्तित तो क्या है इतना ही याद रखना काफी है फिर ये बातें गौण है कि स्टरीर कब स्वांत लेना सुरू करता है और कब बंद कर देता है ये बातें अर्थपूर नहीं है हम उन्हीं चीजों को याद रखने की कोसिश करते हैं जो दुबारा नहीं दौरती है जो रोज ही दोहरने वाली हों उनको याद रखने की कोई जरुवत नहीं रह जाती तो पूरब की समझ जीवन को एक वर्तुलाकार देखने की है और ये समझ मातुपूर्ण भी है क्योंकि इस जिगत में जितनी गतियां हैं सभी वर्तुलाकार है गति मात वर्तुल में है चाहे चांदतारे गूम रहे हो चाहे प्रत्वी गूम रहे हो चाहे मौसम गूम रहा हो चाहे व्यक्ति का जीवन गूम रहा हो इस जगत में ऐसी कोई भी गति नहीं है जो सीथी हो इस जगत में जहां भी गति है वहां वर्तुल अनिवारी है तो अक्यला जीवन के संबद में अपवाद नहीं होगा लेकिन वर्तुल का अपना तर्क है और वर्तुल का अपना रहस है और वो यह है कि जहां से हम सुरू करते हैं वही हम वापस पहुँचाते हैं और जब हमारा मन होता है एक हम और जोर से आगे बढ़े चले जाएं तो हमें पता नहीं होता है कि हमारे आगे बढ़े जाने में एक जगह से हमने पीछे लोटना सुरू कर दिया है। एक लिहाज से जवानी बुढ़ापे से बहुत बिप्रीत है लेकिन एक अर्थ में बहुत बिप्रीत नहीं है क्योंकि जवानी सिर्फ बुढ़ापे में ही पहुंसती है और कहीं पहुंसती नहीं तो जितना आदमी जवान होता जा रहा है उतना बुढ़ा होता जा रहा है और ये बात लाउस से कहता है किसी भरे हुए पात्र को धोने की कोशिस्ट करने की बजाए उसे अद्ध भरा ही छोड़ देना स्रेस करें क्योंकि जब भी कोई चीज भर जाती है तो अंत आ जाता है वो कुछ भी हो अकेला पात्री नहीं पात्र तो केबल विचार के लिए है कोई भी चीज जब भर जाती है तो अंत आ जाता है अगर प्रेम भी भर जाये तो प्रेम का अंत आ जाता है जो चीज भी भर जाती है वो मर जाती है असल में भर जाना मर जाने का लक्षन है पक जाना गिर जाने की सूचना है फल जब पक जायेगा तो गिरेगा ही तो जब भी हम किसी चीज को पूरा कर लेते हैं तब ही समाप्त हो जाती है तो लावस से कहता है कि जीवन के सत्य को अगर समझना हो तो ध्यान रखना किसी पात्र को बरने के बजाए अद भरा रखना ही स्रेयस करें लेकिन बड़ा कठी ने अती कठी ने क्योंकि जीवन की सभी प्रक्रियाएं बरने के लिए आतूर है जब आप अपनी तिजोडी भरना शुरू करते हैं तो आधे पर रुकना मुस्किल है तिजोडी तो दूर है जब आप अपने पेट में भोजन डालना शुरू करते हैं तब भी आधे पर रुकना मुस्किल है महत्वकांशा आधे पर कैसे रुख सकती सच तो यह है जब महत्वकांशा आधे पर पहुंशती है तब ही प्राणवान होती है और तब ही आसा बंगती है कि अभ जल्दी ही सब पूरा हो जाये और जितनी तिवरता से हम पूरा करना सुरू करते हैं उतनी ही तिवरता से नश्ट होना सुरू हो जाते हैं तो जिस बात को भी पूरा कर लेंगे वो नश्ट हो जाएगी लाउस से कहता है आधे पर रुख जाना आधे पर रुख जाना सैयम है और सैयम अतिकतिन है जीवन के समस्त नीमों पर आधे पर रुख जाना सैयम है पर आधे पर रुखना बहुत कतिन है बड़ा तप है क्योंकि जब हम आधे पर होते ही तभी पहली दफ़ा आस्वासन आता है मन में कि अब पूरा हो सकता है अब रुखने की कोई भी जरुवत नहीं जब आप बिल्कुल स्यहासन पर पैर रखने के करीब पहुँच गए हों सारी सुरियां पार करके सुरियों के नीचे रुख जाना बहुत आसान था पहला कदम ही ना उठाना बहुत आसान था क्योंकि आदमी अपने मन में समझा ले सकता है कि अंगूर खटे हैं और लंबी यातरा का कष्ट उठाने से भी बस सकता है आलस से भी सहयोगी हो सकता है प्रमाद भी रोक सकता है संगर्स की संभावना और संगर्स के साहस की कमे भी रुकावट बन सकते हैं आदमी पहला कदम उठाने से रुक सकता है लेकिन जब सिहासन पर आधा कदम उठ जाए और पूरी आसा बन जाए कि अब सिहासन पर पैर रख सकता हूं तब लाउस से कहता है पैर को रोक लेना क्योंकि सिहासन पर पहुँचना सिहासन से गिरने के अत्रिक और कहीं नहीं ले जाता स्विमसन पर पहुचने के बात करिये का भी क्या फल पक जाएगा और गिरेगा सफलता पूरी होगी और असफलता बन जाएगी परेंपूरा होगा और मुरत्यू बढ़ जाएगी जवानी पूरी होगी और Kidar आएगा जैसे ही कोई चीज पूरी होती है वरतल पूरानी जगे वापस लोटाता है हम वही आ जाते हैं जहां से हमने सुरू किया था बुरा आदमी उतना ही असाहाय हो जाता है जितना असाहाय पहले दिन का बच्चा होता है और जीवन भर की सफलता की यात्रा पुना बच्चे की अस्फलता में छोड़ जाती है एक अर्थ में सैथ बच्चे से भी ज़्यादा असाहाय होता है क्योंकि बच्चे को तो सम्हानने को उसके माबाब भी होते है और बच्चे को असाहा होने का पता भी नहीं होता लेकिन बुढ़े के लिए सहरा भी नहीं रह जाता है और असाहा होने का बहुत भारी हो जाता है और ये सारे जीवन की सफलता है और सारे जीवन आदमी यही कोसिस कर रहा है कि मैं किसी तरह अपने को सुरक्षित कैसे कर लूँ सारे जीवन की सुरक्षा का उपाया और अंत में आदमी इतना सुरक्षित हो जाता है जितना की बच्चा भी नहीं है तो जरूर हम किसी वर्तल में घुनते हैं जिसका हमें ठ्छाल नहीं तलवार की धार को बारबार महसूस करते रहें तो ज़्यदा समे तक उसकी तिक्षन्ता नहीं तिक सकती यह भी उसी पहली का दूसरा हिस्टा है पहली बात कि किसी भी चीज को उसकी पूर्टा पर मत ले जाना अन्य था आप उसी बात की हट्या कर रहे हैं जिसको आप पूर्ण करना चाहते हैं, आप उसके हत्यारे हैं. रुख जाना, आधे में रुख जाना, इसके पहले की चाक वापिस लौटने लगे फैर जाना. उसी पहली का दूसरा हिस्सा लाओ से कहता है कि किसी चीज़ को बार-बार महसुस करने से उसकी तिछ्णचा मर जाती है. अगर तलवार पर धार रखी है और बार-बार उसकी धार को महसुस करते रहें कि धार है या नहीं, तो धार मर जाएगी तो रही भी हो तो भी ये बार-बार परिच्छा करने से मर जाएगी लेकिन जिनकी में हम ये भी करते हैं अगर मेरा किसी से प्रेम है तो दिन में मैं चार बार पता लगा लेना चाहता हूँ कि प्रेम है या नहीं पूछ लिना चाहता हूँ उपाया करता हूँ कि कह भी आ जाए कि हाँ प्रेम है लेकिन जिस चीज को बार बार महसुस किया जाता है उसकी धार मर जाती प्रेमी ही एक दूसरे के प्रेम की हत्या कर डालते है और ये प्रेम के लिए नहीं जीवन के समस्त तत्वों के लिलागो है अगर आपको बार बार ख्या लाता रहे कि आप ग्यानी है तो आप अपनी धार अपने हाथ से ही मार लेंगे अगर आपको बार बार ये इसमरन होता रहे कि मैं स्प्रिष्ट हूँ तो आपकी स्प्रिष्टा आप ही अपने हाथ से पहुच जा देंगे जिस चीज को भी हम बार बार अहसास करते हैं वो क्यों इतनी जल्दी मिट जाती है उसके कारण है पहला कारण तो यह है कि हम उसी चीज़ को बार-बार एसास करना चाहते हैं जिसका हमें बरोसा नहीं होता भीतर हम जानते ही हैं कि वो नहीं वो जो भीतर बरोसा नहीं है उसी को पूरा करने के लिए हम जाच करते हैं लेकिन जाच करने की कोई भी छेष्ठा निरंदर जिसके हम जाच करते हैं उसकी तिक्षनता को भी नश्ट करेगी ही क्योंकि तिक्षनता होती है तीवर पहले अनुभव में और जितनी पुन्रुक्ती होती है अनुभव की उतनी तिक्षनता कम हो जाए मेरे पास लोग आते हैं, वो कहते हैं ध्यान में हमें बहुत गहरा अनुभव पहली बार हुआ, लेकिन अब वैसा नहीं हो रहा है, अब वैसे अनुभव को वो रोज रोज लाने की कोसिस में लगे हैं, तलवार की धार भी तिक्ष्णता खो देती, ध्यान की धार भी बासे होने के कारण उसकी सम्वेदना छीन हो जाती अगर आप एक ही इत्र का उप्योग करते हैं रोज तो सारी दुनिया को भला पता चलता हो आपकी इत्र की सुगंध का आपको पता चलना बंध हो जाता है किक्षणता मर जाती, रोज की पुन रुकती और आपके नासापुट सम्वेदना खो देते हैं सुंदर कम रंग भी अगर आप रोज रोज देखते रहें तो रंग विहीन हो जाते हैं इसलिए नहीं कि वे रंग खो देते हैं, बलकि इसलिए कि आखें उनके साथ समवेदना का संबंद छोड़ देते हैं, इसलिए जो हमें मिल जाता है, उसे हम धीर धीरे भूल जाते हैं। और हम सबका जीवन बासा और म्रत हो जाता है। फिर नहीं जीवन में कहीं कोई सुभे मालुम नहीं पड़ती हैं, न कोई सूरज की नई किरन फूटती हैं, न कोई अभूल खिलता हैं, न कोई नए गीत का जन्म होता हैं, न कोई नए बक्षी आकास में पर फैला कर उड़ते सब बासा होज़त इस बासेपन का कारण क्या है इस बासेपन का कारण है कि हम जो भी हमें अनुभव होता है उसे हम बार बार अनुभव करने की कोसित करके उसकी दिख्शंता को मार डालते हैं अगर मैंने आज प्रेम से आपका हाथ अपने हाथ में लिया कल फिर आप प्रतिक्शा करेंगे कि वहाथ में अपने हाथ में आपका लू और अगर मुझे भी लगा कि बहुत सुख़द प्रती थी तो मैं भी कल कोसिश करूंगा कि वहाथ फिर अपने हाथ में लू और हम दोनों मिलकर ही उस सुख के अन्भूती को बासा कर देंगे कल हाथ हाथ में आयागा अब तब लगेगा कि कहीं कोई इस धोका हो गया क्योंकि वैसा सुख जो पूरम में जाना था अब नहीं मिलता है तब हम और पागल की तरह हाथों को पकड़ेंगे और जादा पकड़ेंगे और कोशिस करेंगे कि उस सुख का हमें उन्भा हो जाए वो सुख खो जाएगा हमारी चेस्था ही उस सुख का अंत बन जाएगी हम सभी सुख को नश्ट करते रहते हैं क्योंकि जो हमें मिलता है हम उसे पागल की तरह पाने की कोशिस करते हैं उसमें ही वो खोचाता है जिनकी बहुत अद्भुत हैं अद्भुत इस अर्थों में है कि यहां उल्टी घटनाएं घटती है जो आदमी पाए सुख को पाने की दुबारा कोशिस नहीं करता उसे वो सुख रोज रोज मिल जाता है और जो अपने धार की तिक्ष्टा की फिकिर ही नहीं करता बार बार जाच करने कि उसकी धार उसकी तलवार की धार सदा ही तिक्ष्टा बनी रहती मैंने सुना हैं कि रूस के एक थेटर में एक दिन बड़ी मुस्किल हुई थी बड़ा नातक चल रहा था और उस नातक में एक हकलाने वाले आदमी का काम था वो हकलाने वाला आदमी अचानक बिमार पड़ गया जो हकलाने का भीने करता था और एन वक्त पर खबर आई और परदा उठने के खरीब था और मैनेजर और मालिक घबड़ा आए क्योंकि उसके बिना तो सारी बात ही खराब हो जाती वही हास्त था उस पूरे नातक में उसी की वज़े से रंग था कोई उपाय नहीं था और किसी आदमी को इतने जल्दी हकलाने का अभ्यास करवाना भी मुस्किल था लेकिन तब ही किसी ने कहा कि गाउं में एक हकलाने वाला आदमी है हमारे हम उसे ले आते हैं उसे सिखाने की कोई जरुवत नहीं आप उसे कुछ भी कहो वो हकलाता ही है और सब तरह के इलाज हो चुके हैं बड़े चिकिस्तक उसको देख चुके हैं उसका कोई इलाज अब तक सफल नहीं हुआ है वो धनपती का लड़का है उसे ले आया गया और बड़ा चमतकार हुआ उस दिन वो नहीं हकला सका पहली बार जिंदगी में नाटक की मंच पर खड़ा होकर वो यवक नहीं हकला सका क्या हुआ मनोवज्यानिक कहते हैं कि अगर इतना सचितन कोई हो जाया तो कोई भी चीज खो जाती कोई भी चीज खो जाती मैं एक नगर में था और एक यवक को मेरे पांस लाया गया यवक विस विद्धाले का इस नातक है और बड़ी तकलीफ में है तकलीफ उसकी यह है कि चलते चलते अचानक वो इस्त्रियों जैसा चलने लगता है मनोची किस्सा हो चुकी है मनोविसलिशन हो चुका है दवाईया हो चुकी है सब तरह के उपाय किये जा चुके है लेकिन दिन में दो चार बार वो भूली जाता है और अब एक कॉलेज में अध्यापक का काम करता है तो बड़ी कश्टपून बात हो गई मैं उस युवक को कहा कि मैं एक ही इलाज समझता हूँ और वो ये कि जब भी तुम्हे ख्याल आ जाए तब तुम जानके इस्त्रियों जैसा चलना सुरू कर दो तो रोको मत अब तक तुमने रोकने की कुस्स की है जानके इस्तियों जैसा चलो उसने का आप क्या कह रहें मैं वैसे ही मुसीबत में पड़ा हूँ बिना जाने ही मुसीबत में पड़ा हूँ और अब जानके भी चलूँगा तो तो 24 घंटे इस्तियों जैसा ही चलता रहूँगा मैंने उसे का तुम मेरे सामने ही चलके बता दो उसमें बहुत कोसिस की वो नहीं चल पाया चेतना का एक नियम है जिस चीज की आप बहुत कोसिस करते हैं उसकी धार मिट जाती उसकी धार को पाना मुस्किल है हम सभी दुख सुक की धार को मार लेते और बड़े मज़े की बात है कि दुख में हमारे धार बनी रहती है हम इतना दुख जो पाते हैं इसका कारण जगत में बहुत दुख है ऐसा नहीं हमारे जीने के धंग में बनी आती भूल है दुख को हम कभी छूना नहीं चाहते हैं इसलिए उसमें धार बनी रहती है और सुक को हम छूते छूते रहते हैं निरंदर उसकी धार मर जाती अखिये में हम पाते हैं दुख दुख रह गया हाथ में और सुक की कोई खबर नहीं रही तब हम कहते हैं कि सुक तो मुश्किल से कभी मिला हो मिला हो अपना मालूम पड़ता है सारा जीवन दुख है लेकिन दुख की ये धार हमारे ही कारण है इस पर उल्टा जो कर लेता है उसका नाम तब है वो दुख की धार को छूता रहता है और सुख की फिक्र छोड़ देता है धीरे धीरे दुख की धार मिट जाती और सारा जीवन सुख हो जाता है जिस चीज को आप छूएंगे वो मिट जाएगा जिस चीज को आप मांगेंगे वो खो जाएगी जिसके पीछे आप दोड़ेंगे उसे आप कभी नहीं पास सकीगे इसलिए जीवन गणित नहीं एक पहली और जो गणित की तरह समझता है वो मुश्किल में पाढ़ जाता है जो उसे एक वहस और एक पहली की तरह समझता है वो उसके सार राज को समझ कर जीवन की परम सम्ता को अपलख्थ हो जाता लाउस से कहता है सोने और हीरे से जब भवन भर जाए तब मालिक उसकी रक्षा नहीं कर सकता है यह उल्टी बातें मालूम पढ़ती है कंटरिक्टरी मालूम पढ़ती है विरोधा भासी मालूम पढ़ती है लाउस से कहता है जब सोने और हीरे से भवन भर जाए तो मालिक उसकी रक्षा नहीं कर सकता है असल में मालिक तभी तक रक्षा कर सकता है अपनी संपत्ती की जब तक गरीब हो जब तक इतनी संपत्ती हो कि जिसकी रक्षा वो स्वय नहीं कर सके गरीब ही कर सकता है जिस दिन संपत्ती की रक्षा के लिए दूसरों की जरुवत पढ़ने सुरू हो जाती है उसी दिन तो आदमी अमीर होता है और जिस दिन से दूसरों के द्वारा सुरक्षा की जरुवत आ जाती है उसी दिन से भै प्रिविस्ट कर जाता है क्योंकि दूसरें के हाथ में संपत्ती कहीं सुरक्षित हो सकती। इसलिए इस दिमेन पर एक अनूती घटना घटती। कि गरीब यहां कभी-कभी अमीर जैसा सोया देखा जाता है और अमीर यहां सदा ही गरीब जैसा परिशान देखा जाता है। विकारी यहां कभी-कभी समराट की शान से जी लेते हैं समराट यहां विकारियों से भी बत्तर जीते है। क्योंकि जो हमारे पास है उसकी रक्षा का उपाए भी दूसरे के हाथ में देना पड़ता है। चंगीज खान की मरत्य हुई वो मरत्य महत्पूर है। चंगीज खां जैसा आदमी उस वभावता मरत्यू से भैवित हो जाएगा और अपनी मरत्यू ना आए इसलिए उसने लाखों लोगों को मारा लेकिन जितन लोगों को वो मारता गया उतना ही भैवित होता गया कि अब कोई न कोई उसे मार डालेगा अपनी रक्षा के लिए उसने जितने लोगों की हट्या की उतने सत्रू पैदा कर लिए रात वो सो नहीं सकता था क्योंकि रात अंधेरे में कुछ भी हो सकता है और संदे उसके इतने घुने हो गए कि अपने पहरेदारों पर भी बहरुसा नहीं कर सकता था तो पहरेदारों पर पहरेदार और पहरेदारों पर पहरेदार ऐसी उसने साथ परतें बना रखी उसके तंबू के बाहर साथ घेरों में एक दूसरे पर पहरा देने वाले लोग थे और जब किसी पहरेदार पर इतना भी भरोसा नहीं किया जा सके और उसके उपर भी बंदूग रखे वे दूसरा आदमी खड़ा हो और उस दूसरा आदमी पर भी तीसरा आदमी खड़ा हो तो ये पहरेदार मित्र तो नहीं हो सकते ये चंगी स्खान को भी समझ में आता था लेकिन तर्ग जो करता है वो यही कि वो पहरेदारों की संख्या बढ़ाए चले जाता था कि अगर इतने से नहीं हो सकता तो और बढ़ा दो और एक रात दिन भर का ठका मांदा उसे जपकी लग गई रात सोता नहीं था अपनी कलवार हाथ में ले बैठा रहता था कभी भी खत्रा हो सकता चंगीज तर्फ दिन में सोता था भरी दुपहरी में जब रोशनी होती चानों तरफ तब सो पाता था उस दिन जपकी लग गई पांस में बंदर वे गोड़ा गोड़ा चूट गया रात भगदौर मची लोग चिल लाए घबड़ा के चंगीज उठा अंधेरे में उसने समझा कि दुस्मन ने हमला कर दिया तंबू के बाहर भागा तंबू की खूटी न पैर फसके गिरा तंबू की खूटी उसके पेट में धस गई ये तंबू सुरक्षा के लिए था ये खूटी रक्षा के लिए थी ये पहरेदार ये गोड़े ये सब इन्जाम था बैवस्था थी कोई मारने नहीं आया था किसी में मारा भी नहीं चंगीज को चंगीज मरा अपने ही भैस सुरक्षा के उपाये के लिए भागा था पूरे जीवन में ऐसी घटना घटती है आदमी मकान बनाता है फिर मकान पर पहरेदार बिठाने पड़ते हैं धन इकटा करता है फिर धन की सुरक्षा करने पड़ती है और ये जाल बढ़ता चला जाता है और ये बात ही भूह जाती है कि मैने जिस आदमी के लिए ये सब इन्जाम किया था वो अब सिर्फ एक पहरेदार रह गया है और कुछ भी अमरीका के अरब पती एंडू कारनेगी ने अपने आत्मसंस मरन में लिखवाया है मरने के दो दिन पहले उसने अपने सेकेटरी को पूछा कि मैं तुछ से ये पूछना चाहता हूँ कि अगर दुबारा हम दोनों को जन मिले तो तु मेरा सेकेटरी होना चाहेगा या तू एंडू कारनेगी होना चाहेगा और मुझे अपना सेकेटरी बनाना चाहेगा एंडू कारनेगी मरा तो दस अरब रुपे छोड़कर मरा उसके सेकेटरी ने का माफ करिए आपको मैं इतना जानता हूँ कि कभी भी परमात्मा से इसी प्रात्ना नहीं कर सकता कि मैं एंडू कारनेगी होना चाहूँ कास आपका मैं सेकेटरी न होता तो सैद इस कामना से भी मर सकता था कि भगवान मुझे भी एंडू कारनेगी बनाता कारणेगे ने पूछा तेरा क्या मतलब तो सेक्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर् आप सुबह साड़े आट बजे पहुंच जाते हैं चपरासी भी साड़े नो बजे आते किलर्ग साड़े दस बजे आते मैनेजर बारा बजे आता है डारेक्टरस एक बजे पहुंचते है डारेक्टरस तीन बजे चले जाते है मैनेजर चार बजे चला जाता है चपरासी भी पहले चले जाते हैं क्योंकि चपरासी दूसरे की सुरक्षा कर रहे हैं अपनी नहीं एंडू कानने की अपनी ही सुरक्षा कर रहा है ये लाउस से कहता है कि जब सोने और हीरे से भवन भर जाता है तब मालिक उसकी रक्षा नहीं कर सकता है और जब मालिक रक्षा नहीं कर सकता तो मालिक मालिक नहीं रह जाता है उस सोने और हीरों का गुलाम हो जाता हम अपनी संपत्ती के कब गुलाम हो जाते हैं ने पता ही नहीं चलता मालिक होने के लिए ही कोसिस करते हैं भूली जाते हैं कि जिसके हमने मालिक होना चाहा था हम बहुत पहले उसके गुलाम हो चुके असल में इस दुनिया में कोई भी आदमी यदि मालिक बनने की कोसिस करेगा तो गुलाम हो जाएगा असल में हम जिसके भी मालिक बनने चाहेंगे उसके हमें गुलाम होना ही पड़ेगा गुना गुलाम बने मालिक बनने का कोई उपाय नहीं है इसलिए जीवन एक रहस यहां मालिक तो केवल वही लोग बन पाते हैं सच्छे मालिक जो किसी के मालिक ही नहीं बनते जो किसी पर अपनी मालकियत ही स्थापित नहीं करते आदमे की तो हम बात छोड़ें चीजों पर भी अगर आपने मालकियत स्थापित की तो चीजें आपकी मालिक हो जाते जब आपको एक मकान छोड़ना पड़ता तो मकान नहीं रोता आपके लिए कि आप जा रहे हैं आप रोते आप से कमीच भी छीन ली जाये तो कमीच जराबी परिशान नहीं होती आप परिशान होते वस्तुएं भी मालिक हो जाते वजो मालिक है वो गुलाम हो जाता जिसका मालिक है उसी का गुलाम हो जाता जब सम्रध्धिय और सम्मान से गमंड़ुत्पन होता है तो वो स्वैम के लिए अमंगल का काराण है और कारी की सफल निस्पत्ती के अनंतर जब करता का यस फैलने लगे तब उसका अपने को ओजल कर लेना ही स्वर्ग का रास्ता है और जब कोई काम सफल हो जाए तो इसके पहले के इहंकार का जन्म हो करता को ओजल हो जाना चाहिए अनिथा सफलता से बड़ी असफलता नहीं अनिथा सफलता से बड़ा नर्क नहीं अनिथा अपने ही सफलता अपने लिए जहर बन जाती मकडी जिससे अपने ही भीतर से जाले को निकाल कर बुनती है वैसे ही हम भी अपने चानों तरफ अपने जीवन का उलजाव बुन लेते हैं खुद ही और कई बार ऐसा हो जाता है कि उस जाले में फसकर हमी चिलाते हैं कि कैसे मुक्ती हो कैसे छुटकारा मिले कैसे स्वतंता संभा हो ये गुलामे कैसे तूटे और ये सारी गुलामी हमारा ही निर्मान है लेकिन निर्मान कुछ ऐसे ढंस होता है कि जब तक हो ही ना जाए हमें पता नहीं चलता तो उस सुत्र को हमें समझ लेना चाहिए कि ये अंजामी गुलामी कैसे निर्मित हो जाती है और हम स्वयन ही कैसे निर्मित कर लेते हैं, पहली बात, इस प्रष्वी पर एक ही माल्कियत संभव है, ऐसा स्वभाव है, ऐसा नियम, और वो माल्कियत अपनी, अपने अत्रिक्त और किसी की माल्कियत संभव नहीं, और जब भी कोई अपने सिवाए किसी और पर माल्कियत करने जाएगा, तो गुलाम हो जाएगा, अगर महावीर या बद्ध अपने राजमहल को और अपने राज्य को छोड़ कर निकल जाते हैं, तो आप सदा यही सोसते होंगे कि कितना महान ट्याग है कि राज्जे को, दन को, संपदा को, इतने राज्जमहलों को छोड़कर निकल जाते। तो आप गलती में महावीर और अगुद सिर्फ अपनी गुलामी को छोड़कर निकल जाते है। ये बात उन्हें साफ हो जाती है कि अपने सिवाय और सभी तरह की मालकित गुलामी है तो फिर जितनी बड़ी ये मालकित होगी उतनी बड़ी गुलामी हो जाती है इसलिए ये मज़े की बात है आपने कभी सुना अब तक इतहास में कि कोई भिकारी अपने भिक्षापात्र नहीं छोड़ पाता और कभी कोई समराग अपना सामराजी छोड़ देता है समराग तो बहुत हुए हैं सामराजी को छोड़ देने वाले लेकिन भिकारी अब तक इतने साहस का नहीं हो सका कि अपना भिक्षापात्र चोड़ दे बात क्या असल में भिकारी की गुलामी ही इतनी छोटी होती है तो उसे पता ही नहीं चलता कि मैं गुलाम भी हूँ समराज की गुलामी इतनी बड़ी हो जाती है और इतनी आत्मग घाती हो जाती है तो उसे पता चलता है कि मैं गुलाम हूँ समराज के पास समराज एक काराग्रह की तरह खड़ा हो जाता है विकारी का भिक्षापात्र काराग्रह मालुक नहीं पड़ता है क्योंकि अभी भिकारी अपने का भिक्षापात्र को लेके कहीं भी चल पड़ता है अभी काराग्रह एतना छोटा है कि हाथ में टांगा जा सक कारा ग्रह में उसे होना पड़ता है। सम्राज छोड़ सके क्योंकि गुलामी इतनी बड़ी हो गई कि अपनी मालकित का भ्रह्म छूट गया। भिखारी नहीं छोड़ पाता। गुलामी इतनी छोटी है कि मालकित का भ्रह्म कायम बना रहता है। इसलिए मैं जानता हूँ जैसा वो ऐसा है कि जब तक आपको भ्रम बना रहे कि आप अपनी चीजों के मालिक हैं तब तक आप समझना कि आप गरीब आदमी चीजें इतनी कम हैं कि अभी आपको पता नहीं चल रहा है जिस दिन आपको पता चलना शुरू हो जाए कि अब चीजें मालिक हैं उस दिन आप समझना कि आप अमीर हो गए है अमीर का एक ही लक्षण है कि पता चलने लगें कि चीजों का गुलाम हो गया हूँ और गरीब का एक ही लक्षण है तो उसे अभी पता नहीं चलता है कि चीज मालिक होना चाहो, तो इस तरह के मालिक मत बन जाना कि तुम्हारी चीजों की रख़शा की भी जरूए पर जाए, क्यों कि तब तुम तहरेदार हो जाओगे। अल्लावसे कहँ रहा है कि जब तुम्हारी सफलता किसी भी कान में तुम सफल हो जाओ तो इसके पहले की करता का भाउसगन हो तुम उजल हो जाना कोई जां भी ना पाए कि तुमने किया है लाउसे का स्वैम का नाम जब चीन में पहुंच गया गाउं गाउं गर्जर में और लोग लाउसे को खोचते हुए आने लगे और रास्ता पूछने लगे कि लाउसे कहा है और हजारों मिल की यातरा करके लोगों का आना सुरू हो गया तो लाउस से एक दिन ओजल हो गया फिर लाउस से का कोई पता नहीं चला उस दिन के बाद लाउस से कब मरा और कहा मरा इसकी कोई खबर नहीं बस एक दिन ओजल हो गया वही सलाह वो दूसरों को भी दे रहा है वो कह रहा है जब तुम्हारा कारी पूर्ण हो जाए सफलता हाँ आझा आजाए तो तुम चित्शाफ तरख जाना लोकर बड़ी कठ्षिन होगी बात हुजाए हम भी सरखते हैं कभी आँख से हम भी ओजल होते हैं लेकिन सफलता के च्छण में नहीं अस्फलता के च्छण में आख से होजल होते हैं जब हार जाते हैं तूट जाते हैं पराजित हो जाते हैं तब हम भी ओजल होते हैं दुख में पीरा में हम भी भाग जाना चाते हैं छिप जाना चाते हैं विशाद में संताप में आत्मघाब भी कर लेते हैं, आत्मघाब का मतलब ही इतना है कि इस बुरी तरह ओजल हो जाना चाहते हैं, कि नाम रेखा भी पीछे ना रह जाए, लेकर नगर कोई आदमी सफलता के छण में ओजल हो जाए, तो उसके जीवन में एक क्रांती घटित हो जाती है, असफलता के छ लेकि तुम असफल हो गए हो, क्योंकि असफलता एहंकार को पीड़ा देती है, और सफलता एहंकार को तरक्ती देती है, और पूशन देती है, तो जब आदमी सफल होता है, तब तो वो स्थीना निकाल के चाना तरफ गूमना चाहता है, तब तो जिन से वो कभी नहीं मिला उनसे भी मिलना चाहता है जिन्होंने उसे कभी नहीं जाना चाहता जाना था उन्हें भी चाहता है कि वे भी जान ले तब वो सारे जग में धिंडोरा पीट देना चाहता है कि मैं सफल हो गया हूँ ये सफलता की खबर के लिए ही तो इतना चेश था इतनी प्रियास था और ये लाउस से पागल मालूम बढ़ता है वो कहता जिब सफल हो जाओ तो आँख से ओजल हो जाना क्योंकि सफलता के छण में अगर एहंकार निर्मित हो जाए तो वही तुम्हारा नर्क बन जाएगा और सफलता के छण में अगर तुम ओजल हो सको तो लाउस से कहता है यही स्वर्ग का द्वार है कारी की सफल निस्पत्ती के अनंतर जब करता का यस फैलने लगे तब उसका अपने को ओजल बना लेना ही स्वर्ग का रास्ता है तो नर्क का अर्थ हुआ है अंकार स्वर्ग का अर्थ हुआ है अंकार सुनने था कोई और स्वर्ग नहीं है कोई और नर्क भी नहीं एक ही नर्क है मैं जितना सघन हूँ उतने गहन नर्क में हूँ मैं जितना विरल हूँ जितना तरल हूँ उतना स्वर्ग में हूँ मैं जितना हूँ उतना नर्क में हूँ मैं जितना नहीं हूँ उतना स्वर्ग में हूँ मेरा होना ही मेरी पीड़ा और मेरा नब होना ही मेरा आनंद है इसे थोड़ा समझें जब भी आपने दुख पाया है संताप जिला है और नर्क की आग में अपने को तरफते पाया है तब कभी आपने ख्याल किया कि ये पीरा क्या है ये पीरा क्यों हो रही है इस पीरा का मौलिक आधार कहां है ये कोई और मुझे पीरा दे रहा है या मेरे जीने का धंग या मेरे एहंकार की सघन करने की चेश्टाएं वे ही मेरे पीरा का कारण बन गई या जब भी आपने कभी आनंद की छणभर को भी पुलक पाई हो तो कभी भीतर जांक कर देखा हो तो पता चला होगा कि वहां आप मौझूद नहीं होगे जब भी आनंद की पुलक होती है तो भीतर में मौझूद नहीं होता और जब भी नर्ग की पीरा होती है तभी भीतर सघन में मौझूद होता है मैं की चाया ही पीरा है लेकिन हमारी सब की चिस्टा ये है कि मैं को बचा के मैं स्वर्ग में प्रवेश्ट कर जाऊ मैं बच जाओं और आनंदुपलब धो जाए मैं बचूँ तो आनंदुपलब नहीं होगा क्योंकि मैं ही दुख है तो जीवन की जो साधरन डवस्ता है उसे कहीं से तोड़ देना और कहीं से उसमें जाक जाने की जरूएत लाउस से कहता है सफलता के च्छन में ओजल हो जाओ इससे दूसरी बात भी हम समझ सकते हैं कि जब असफलता का च्छन हो तब ओजल मत होना जब हारे रहो जब पराजित हो जाओ तब रागधानी की सबकों को मत छोड़ना और जब जीट जाओ तब हट जाना कि कोई देखने को भी ना हो विजय के च्छन में जो हट सकता है उसका एहंकार तक च्छन तिरोहित हो जाता है इवपरेट हो जाता है पराजिय के च्छन में जो टिक सकता है उसका भी एहंकार तिरोहित हो जाता है इस से विपरीद दो इस्थितियां है पराजिय के च्छन में छिप जाओ और विजय के च्छन में प्रगठ हो जाओ तो एहंकार मजबुत होता है एहनकार के कारण ही हम छिपना चाहते हैं हारी हुई हालत में और एहनकार के कारण ही हम प्रगठ होना चाहते हैं जीकी हुई हालत में इस एहनकार की डवस्था और इस एहनकार के निर्मान होने के धंग को जो ठीक से समझ ले वो एहनकार के साथ भी खेल खेल सकता है अभी तो एहनकार हमारे साथ खेल खेलता है और जो वेक्ति एहनकार के साथ खेल खेलने को राजी हो जाए समर्थ हो जाए वो आदमी एहनकार से मुक्त हो जाता है गुर्जियफ निवार्प में था और बड़ी प्रगार सफलता गुर्जियफ के विचारों को मिल रही थी उसके एक सिस्टने लिखा है कि हम गुर्जियफ को कभी न समझ रहे कि वो आदमी कैसा था क्योंकि जब कोई चीज सफल होने के पूरे करीब पहुंच जाए तब ही वो कुछ ऐसा करता था कि सब चीजें अस्फल हो जाते है ठीक एन मौके पर वो कभी नहीं चूकता था चीजों को बिगालने में और बनाने के लिए इतना स्फरम करता था जिसका कोई हिसाब नहीं उसमें बहुत से साधना आश्रम निर्मित किये एक साधना आश्रम पेरिश के पास निर्मित किया वर्सों मेहनत की अठट स्रम उठाया सेकड़ों लोगों को साधना के लिए तैयार किया और फिर एक दिन सब भी सरजित कर दिया जिनोंने तिनी मेहनत उठाई थी उन्होंने का तुम पागल मालूम पढ़ते हो क्योंकि अब तो मौका आया कि अब कुछ हो सकता है इसी दिन के लिए तो हमने वर्सों तक महनत की थी तो गुर्जेफ ने का कि हम भी इसी दिन के लिए वर्सों तक महनत किये थे अब हम विसरजित करेंगे इसी विसरजन के लिए निवार्प में फिर दुबारा एक बड़ी दवस्था और एक बड़ी संस्था निर्मित होने के करीब पहुँचने को आई वर्सों महनत की सिश्चों ने और गुर्जेफ ने और एक दिन सारी चीज उखाड़के वो चलता बड़ा निकट तम सांथी उसे छोड़ते चले दे क्योंकि धीर धीरे लोगों का अनुखो हुआ कि या आदमी निपट पागल है सफलता का च्छन जब करीब होता है हाथ के करीब होता है कि फल हाथ में आ जाए तब ये आदमी पीठ मोड़ लेता है और जब फल आकास की तरह दूर होता है तब ये इतना स्रम करता है जिसका कोई हिसाथ में निश्य थी ये पागल आदमी का लक्षन लेकिन लाउस से इस पागल आदमी को ग्यानी कहता है लाउस से कहता है कि जब सफलता हाथ में आ जाए तब तुम चुपचाप ओचल हो जाना इसे अगर भीतर से समझें तो जो ट्रांस्फरमेशन जो क्रांती घटित होगी वो ख्याल में आ जाएगी इसे कभी प्रियोग करके देखें सफलता तो बहुत दूर की बात है अगर रास्ते पर कोई आदमी चलता हो और उसका च्छाता गिर जाए तो हम उसे उठा के खड़े रहके दोशन प्रतिश्चा करते हैं कि वो धन्यवाद दे और अगर वो धन्यवाद न दे तो चित्त को बड़ी निरासा बड़ी उदासी होती एक धन्यवाद भी हम छोड़ कर नहीं हट सकते हैं एक धन्यवाद भी हम ले लेना चाहते हैं लाउस से जो कह रहा है कि जब काम बिलकुल सफल हो जाए और जीवन सिद्धी के करीब पहुँच जाए और मंजल सामने आ जाए तब तुम पीठ मोड़ लेना और चुपचाप तरोहित हो जाना बड़े इंटिग्रेशन बड़े भीतर सगन आत्मा की जरुवत पड़ेगी वो जो सगनता है भीतर की उस सगनता का जो परिनाम होता है वो बहुत अलोकी के जो व्यक्ति मंजल के पास तिंट मोड़ लेता है मंजल उसके पीछे चलनी सुरू हो जाती और जो व्यक्ति सफलता के बीच से ओजल हो जाता है उसके लिए अस्फलता का जगत में नाम निसान मिट जाता है वो आदमी फिर अस्फल हो ही नहीं सकता है असल में उस आदमी ने वो कीमिया पाली वो कला पाली जिससे वो आदमी आदमी नहीं रह जाता परमातमही हो जाता है क्योंकि सफलता को जो छोड़ सके मंजल के इसामने पीठ मिर सके वो आदमी नहीं रह गया, आदमी की सारी कमजोरी क्या है आदमे की सारी कमजोरी एहंकार की वो कमजोरी नहा otherwise लाउस से तरोहित हो गया उसका एक सिस्स उसे दूर तक गाउ तक पीछा किया लाउसनों सिर्से को बहुत कहा कि तू मेरे पीछे मता क्योंकि अब मैं तिरोहित होने जा रहा हूँ और तू पीछे रुख क्योंकि वहां सफलता बड़ी संभावना है सफलता की वहां लोग हजारों आ रहे हैं पूछने मुझे उस सिर्से को भी समझ में आया है और आदमी कैसे rationalization करता है और आदमी कैसे अपने को तर्क दे लेता है अखीर में उसने लाउस से से कहा कि आपके ही काम के निमित में वापिस जाता हूँ आप वहां नहीं होंगे और इतने लोग आएंगे आपको पूछते तो नहीं उतना तो मैं नहीं समझा सकूँगा जो आप समझा सकते थे लेकिन फिर भी कुस्त तो समझा सकूँगा आपके ही निमित मैं वापिस जाता हूँ उसके मन में भी मौप पकलना सुरू हुआ कि अब इस लाउस से किसाथ भटकना बेमानी इसे अब कोई जानता भी नहीं जिन गाउं से ये गुजर रहा है इसे कोई पहचानता भी नहीं और इब ये कहां जा कि समझा थोगा पता है नहीं और इसकी जिन्द की भर की महनुत इसने जिन्द की भर तो वहां सुगंद फैलाई अब लोग आने सुरू हुए हैं सुगंद के कारण और ये भाग गया वो सिस्त एक रात लौट गया वापिस लाउस से जिस दिन चीन की सीमा छोड़के चीन के बहर निकला है आखरी बार उस सीमा पर सीमा अधीकारी ने उसे देखा उसके बाद उसका कोई पता नहीं चल सका कि वो कहां गया परंपरा चीन में कहती है कि लाउस से जिन्दा है जिनके ऐसा आदमी मर कैसे सकता है मरता तो सिर्फ एहंकार और जिस आदमी ने एहंकार एकटा ही ना किया हो और जब सम्राद उसके चलनों में आके सिर रखने को आतर हो रहे थे तब अपने जोपड़े से भाग गया हो ऐसा आदमी मर कैसे सकता है तो लाउसे के संबन में दो अनुठी बातें कही जाती है एक तो ये कि वो 62 साल की उमर में पैदा हुआ मा के पैट में 62 साल वो था बूरा पैदा हुआ और लाउसे को प्रेम करने वाले लोग कहते हैं कि ऐसे लोग बूरे ही पैदा होते हैं हमें से अधिक लोग मरते दंग तक भी बचकानी ही रहते हैं अगर हम अपनी तरफ देखें तो लाउसे की बात बहुत उल्टीनी मालुम पड़ेगी अस्ती साल के आग्मे को भी अगर देखें तो खिलोनों से खिलता हुआ मालुम पड़ेगा खिलोने बदल जाते हैं बाकि खिलोने जारी रहते हैं एक बच्चा है वो अपनी दूद की बोतल मूँ में भी चूस रहा है एक बुड़ है वो अपना चुरुट पी रहा है मुनवग्याने कहते हैं दोनों एक ही काम कर रहे है लेकिन बुड़ है अगर अपने दूद की बोतल मूँ में दे तो बेहुदा मालुम पड़ेगा इसलिए उसने तरकीवें इजाद कर ली इसलिए सिग्रिट से या चुरुट से जो धुणा आपके भीतर जाता है वो ठीक वैसी ही गरम धारा भीतर ले जाता है जैसा मा का दूद और वो जाने की धारा का ढंक ठीक वैसा ही है और वो सुख़द मालुम होता है वो गरमी सुख़द मालुम होती है उसने तरकी धार भीतर जा रही वो सुख़द मालुम होती है इस बुढ़े में और बच्चे में बहुत फरक नहीं है और अगर फरक है तो और ज़्यादा ना समझी का फरक है बच्चा कम से कम दूद ही पी रहा है ठीक ही कर रहा है अगर हम गुढ़े की भी जिन्दगी को देखें सामान कया तो हमें पता चलेगा कि वो कहां बच्पन नहीं बदल पाता तो रूप बदल जाते हैं धंग बदल जाते हैं बच्पन जारी रहता है उन्हीं छोटी बातों पर क्रोध आता है उन्हीं छोटी बातों का लोग लगता है उतना ही भै है उतनी ही वासना है सब उतना ही जारी रहता है कहीं कोई अंतर नहीं है तो अगर हम लाउस एकी तरफ से समझें तो उसका मतलब हुआ कि हम मैंसे अधिक लोग बच्चे ही मरते है लाउस से बूरह पैदा होता है बासत वर्स का पैदा होता है एसी कथा है कथा मीठी है और तूरब ने मीठी कथाँ पैदा की है जो बड़ी अर्थपूर्ण है क्योंकि लाउस से तब तक पैदा ही नहीं होता तब तक प्रॉल नहीं हो जाता जब प्रॉल हो जाता कभी पदा होता और दूसरी बात लाओस से के बाबत है कि उसका पता नहीं कि वो कभी मरा ऐसा आद्बी मरता भी घून वहा हमारे बीटर मरने वाली जो चीज है वा हमारे एहंकार के अलावा और कुछं भी नहीं हम नहीं मरते पर हमारा निर्मित एहंकार मरता है जब हम मरते हैं तब भी हमारा एहंकार ही मरता है हम नहीं मरते है और हमें जो पीड़ा होती है वो हमारे मरने की पीड़ा नहीं वो हमारे एहंकार के मरने की पीड़ा है मरते वक्त जो जो हमने एक खता किया है वो छिनता है जो जो हमने बनाया है वो छूटता है जो जो हमने पाया है वो छीना जाता है एक बात तो तहे कि हमने अपने को नहीं बनाया और एक बात तहे कि हम मरने में भी नहीं छीने जाते है आपको याद है कि आप जन्म के पहले थे नहीं है याद क्योंकि हमें एहंकार के अत्रित और कोई चीज याद ही नहीं और एहंकार तो जन्म के बाद सगन होता है इसलिए हमारी जो यादास्त है मनस्वित कहते हैं कि वो तीन साल के उमर के पहले नहीं जाती ज्यादा से ज्यादा तीन साल की हमें याद आती है पहली से पहली जो याद है वो करीग तीन और पांस साल के बीश की होती है क्यों हम तीन साल भी तुठे कोई याद नहीं बनती क्योंकि तीन साल हमारे एहंकार को निर्मित होने में लग जाती इसलिए बहुत मज़े की बात है कि बच्चे अक्सर जूट बोलने में और चोरी करने में जराबी तकलीफ अन्भों नहीं करते उसका कुल कारण उसका कारण यह नहीं कि वो चोर हैं और जूटे हैं उसका कुल कारण इतना है कि अभी वो एहंकार निर्मित नहीं हुआ जो मेरे और तेरे का फासला कर पाए इसलिए जिसको हम चोरी समझ रहे हैं बच्चे के लिए सुद्ध समाजवाद है अभी फासला नहीं है कि ये मेरा है और ये तेरा है अभी मैं निर्मित नहीं हुआ है इसलिए हम जिसे चोरी कह रहे हैं वो हमारे एहुंकार के कारण कह रहे है और बच्चे के अभी सभी चीजे जो उसकी पसंद पर जाया उसकी है अभी पसंद सब कुछ है अभी वो एहुंकार मुरने करने वाला नहीं बना कि जो कहें ये मेरा है और ये तेरा है बच्चे को जूट और सचने भी फर्क नहीं क्योंकि बच्चे को सपने में और सचाई में फर्क नहीं तो अक्सर बच्चे सुबह उठते हैं और राज सपने में जो खिलोना उनका तूट गया उसलिए सुभह रोते मिल जाते हैं या खिलोने में जो सपना खो गया उसलिए वो सुभह रो सकते हैं और तड़प सकते हैं कि वो खिलोना कहा गया क्योंकि अदुछ सपने में और सपने में भी फासला नहीं है असल में राप के सपने में और दिन की सचाई में फर्क करने के लिए भी एहुंकार की जरूरत है इसलिए एक मज़े की घटना घटती है बच्चे को सपने में और सुभे की सचाई में फर्क नहीं होता और जब लाउस से जैसा आदमी एहुंकार को छोड़ कर जगत को देखता है तब उसको सपने में और सचाई में कोई फर्क नहीं हो थे फिर दुबारा इसली संकर जसा आगी में कह पाता है जगत माया है उसका और की मत्तलब नहीं उसका कुल मतलब इतना है कि अब एक दूसरे आर्थ में जगत भी सपने जैसा हो गया एक दिन सपना भी जगत जैसा था एहनकार के पूर फिर एहनकार आया और जगत और सपने में फासला मालूम पढ़ने लगा वो फासला मेरे मैं के ही कारण फिर वो मैं दुबारा गिर गया अब जगत भी सपने जैसा मालूम होने लगा मृत्यू के च्छन में हमारा मिर्मित में तूटता है बिखरता है एक एक जगे से उसकी खूटियां उखडने लगते है वे उखड़ती खूटते ही हमारी पी रहा है लेकिन काफ उने याद आ सके कि जब मैं नहीं था हमारे भीतर तब भी मेरा होना था तो मृत्यू में भी हम उतने ही आनन से प्रवेश कर सकते हैं जितने आनन से हम जीवन में प्रवेश करते हैं और जितने आनन से रात हम निद्रा में प्रवेश करते हैं उतने ही आनन से हम मृत्यू की महानिद्रा में प्रवेश कर सकते हैं लेकिन कोई म्रत्यू के छण में अचानक ये बात घट नहीं सकती जिसमें पूरे जीवन सफलता को संजोया हो असफलता को ट्यागा हो जिसमें पूरे जीवन एहनकार निर्मित करने का एक भी मौका न चुका हो जूठा भी निर्मित होता हो तो भी न चुका हो इसलिए खुसामत इतनी हमें पृतिकर मालुम होती है और खुसामत करने वाला जानता है कि जूट है और सुनने वाला भी जानता है कि जूट है फिर भी इस्तूती कोई कर रहा हो तो मना करनी की हिम्मत नहीं होती कोई आपकी खुसामत कर रहा हो और आपसे कह रहा हो कि आपसे सुंदर मैंने व्यक्ति नहीं देखा आपको भी आईने के सामने कभी ऐसा क्याल नहीं आया है लेकिन फिर भी उस इस्तुटी के छड़ में मान लेने का मन होता है दूसरे की निंदा मान लेने का मन होता है स्वयन की इस्तुति मान लेने का मन होता है दूसरे की निंदा को हम कभी इंकार नहीं करते वो कितनी ही बेबूज मालुम पड़े तो भी इंकार नहीं करते और अपनी इस्तुति को हम कभी इंकार नहीं करते तो भी कितनी ही असंगत मालुम पड़े स्वयम की इस्तित्यु सदा ही स्वीकृत मालुम पड़ती है स्वयम की इस्तित्यु में कभी भी ऐसा नहीं मालुम पड़ता कि कोई चीज सीमा के बाहर जा रही सभी चीजे सीमा के भीतर हो दूसरे की निंदा में सबी चीजे सीमा के भीतर होती है सबी कुछ मानने योग गोता है तो दूसरे की निंदा में रस लिया हो स्वयम की प्रसंसा में आनंद पाया हो सफलता के छण में पैर जमा के खड़े हो गए हो बीच चौराहे पर अस्तलता के छण में अंधेरे में छिप गए हो सम्मान को खोजा हो तलासा हो असम्मान की तरफ पीट किये हुए भागते रहे हो तो मरते छण में एक एक दम से कोई एहंकार को नहीं छोड़ सकता लेकिन जिसमें इससे उल्टा किया हो दूसरे की निल्टा में संजह पादा किया हो अविस्पास पादा किया हो अनास्था दिखाई हो स्वयन की इस्तुती में संजह पादा किया हो स्वयन की इस्तुती में अनास्था दिखाई हो स्वयन की इस्तुती को मान ने लिया हो सम्मान जब कोई देने आया हो तो हजार बार सोचा हो असम्मान जब कोई देने आया हो चुपचाप सुईकार कर लिया हो असफलता में प्रगट हो गया हो सफलता में छिप गया हो ऐसा व्यक्तित अगर चलता रहे तो म्रत्यु के छण में मुक्ति संभा हो पाती है और ऐसे वक्ति के लिए नर्ग के द्वार तो बंधी हो गए क्योंकि चाबी ही खो गई जिसने नर्ग के द्वार खोले जा सकते थे और ऐसे वक्ति के लिए स्वर्ग का द्वार खुल गया स्वर्ग का रथ है ऐसे व्यक्ति के लिए सतत सुख का द्वार खुल गया ऐसा व्यक्ति कहीं भी हो कैसा भी हो सुख पाही लेगा ऐसे व्यक्ति से सुख छीनने का उपाय ही नहीं ऐसा व्यक्ति हमेशा ही सुखत पहलू को खोज लेगा और दुखत तहलू को उसकी आंख पकड़ ही नहीं पाएगी ऐसा व्यक्ति कंकर पत्थरों में भी हिरे देख लेगा और ऐसे व्यक्ति को कांटों में भी फूल खिल जाते और ऐसे व्यक्ति के लिए अंधेरा भी प्रकास हो जाते है हम्रत्यु परम जीवन इसलिए मैंने कहा कि जीवन गनित नहीं एक पहली है गनित इसलिए नहीं कि गनित में दो और दो चार होते है पहली में इतना आसान हिसाब नहीं होता पहली में गनित कहीं चलता है परिणाम कुछ होते है पहली में परिणाम बिपरीथ हो जाते है लेकिन पहली का भी अपना सुक्ष्म गनित है लाउस से उसी की बात कर रहा है और जिस पहली को समझेना चाहे उसे उस सुक्ष्म गनित को समझे लेना चाहिए इसे समझें कि अगर कोई सिकारी पक्षियों को तीर मारने की कला सीख रहा है तो पक्षियों को आगास में उरते हुए पक्षियों को तीर मारने में एक सुख्षम गड़ीत का उपयोग करना पड़ता है क्योंकि पक्षि यहाँ है अगर आप में वहाँ तीर मारा तो आपका तीर कभी भी नहीं लगेगा पक्षि जहाँ होगा कुछ छण बाद वहाँ आपको तीर मारना पड़ेगा पक्षी अभी आकास में मेरे आँख के सामने हैं अगर मैं सीधा वही तीर मारू तो पक्षी तो तब तक हट चुका होगा जब तक मेरा तीर पहुँचेगा मुझे तीर वहाँ मारना पड़ेगा जहाँ पक्षी अभी नहीं है और मेरे तीर पहुँचने पर होगा इसलिए धनुर विध्या की कला ये कहेगी कि अगर चलते हुए जीवन उरते हुए पक्षी को तीर मारना हो तो वहाँ मारना जहाँ पक्षी नहो अगर वहाँ मारा जहाँ पक्षी है तो तीर गर चला जाएगा ये उसकी पहर भी होई अगर मुरद पक्षी बानके रखा हो द्रक्षी में तो वही तीर मारना जहाँ पक्षी है मुरद गनित सीधा चलता है जीवन का गनित सीधा नहीं चल सकता है लाउस से कहता है अगर सफलता चाहिए हो तो सफलता से बचना असफलता चाहिए हो तो सफलता को आलिंगन कर लेना लाउस से कहता है अगर मिटना हो मरना हो तो जीवन को जोर से पकलना और अगर जीना हो तो जीवन को छोड़ देना पकलना ही मत और इस जगत में अगर सुख पाना हो तो सुख की तलांसी मत करना और सुख को टेटोलते मत रहना अगर ऐसा किया तो दुख मिलेगा अगर सुख पाना हो तो दुख को टेटोलना और दुख को खोजना जो सुख को खोजेगा वो सुख को खोडेता है जो दुख को खोजता है, वो दुख को खोदेता है, जो सुख को खोजता है, वो दुख को पा देता है, और जो दुख को खोजने निकल पड़ता है, उसे दुख कभी मिलता ही नहीं, इसे हम ऐसा देख पाएं, तो हमारे जीवन का पूरा रास्ता और ढंका हो जाए, और हमार देखने की, सोचने की हमारा पूरा दर्सन हमारी पूरी दृष्टी और हो जाए ऐसी दृष्टी जब किसी की हो जाए तो उसे मैं सम्यासी कहता हूँ लेकिन हम तो जिसे सम्यासी कहते हैं तो वो भी संसारी के गनिश से सोचता है वो भी परमात्मा को खोजने निकलता है ध्यान रहे जो परमात्मा को खोजने निकला जितनी ताकस से खोजने निकलेगा उतना ही पाना मुस्किल है ये गनिस्तर गन के लिए लागू नहीं होता ये धर्म के लिए भी लागू होता परमात्मा कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप उठाये लकडी रखे कंधे पर निकल पड़े तो आपके हाथ में लकडी ही रह जाने वाली है परमात्मा नहीं मिलेगा परमात्मा कोई वस्तु रही है कि आप खोजने निकल पड़े परमात्मा एक अनुभव है जब आप नहीं होते खोजने वाला नहीं होता तब प्रगट होता तो जो खोजने निकला है वो मुश्किल में पड़ जाया है क्योंकि खोजने में तो खोजने वाला मौजूदी रहता है इसलिए सन्यासी का एहंकार बहुत सघन हो जाता है भेंकर हो जाता है परमात्मा को खोज रहा है अगर आप उससे कहेंगे तो वो कहेगा तुम क्या हो तुछ संसार की चीजे खोज रहे हो दो कोड़ी की हम अमोलक रतन खोज रहे हैं और तुम लंगर सुखों में पड़े हुए पापी हो और हम मोक्ष खोज रहे हैं तो स्वभाविक उसकी अकर्टेज हो जाए तो आपके सांत ना बैच सके उसे सीहा संत्र बिठाना पड़े यह स्वभाविक यह स्वभाविक है इसलिए कि संसार का ही ग में जपानी फकीर ताका सुसू के जीवन को पहता था ताका सुसू को आके अगर कोई उसकी इस्तुत ही करे तो ताका सुसू सुन ले सारी बात और फिर कहे कि मालुम होता है तुम किसी और आदमी के पास आ दे क्योंकि तुम ने जितनी बातें बताएं इन उसे कोई भी बात मुझ में नहीं है मालुम होता है तुम किसी और से मिलने निकले थे और किसी और के पास आ दे मैं वो आदमी नहीं हूँ और वो इतनी निस्था से कहता कि कई बार अफिर्चित आदमी तो मान ही लेते कि माल्ग करियो तो आप वो नहीं हूँ ताका सुसु आप नहीं है हम तो ताका सुसूख समझते ही आपके च्छानों में आद हो तो ताका सुसूख कहता कि नहीं तुम Marketing तुमें गलत रास्ता बताती है अगर ताका सुसूख के कोई मुंदा करते आता और ऐसी बातें भी कहता जिन से इसका कोई सम्भन में तो ताका सुसु सुई कार कर लेता हूगा था कि ठीक ही कहते हूगा ताका सुसु के मरने के बाद भी पता चला कि उसमें नमालुम कितनी जूटी निंदाओं में हाँ भर दी थी और ये भी पता चला कि वो निंदा करने वाले को कहीं ऐसा नहीं लगे कि इसमें जूटी ही वहां भर दी है तो उस सब तरह के उपाय भी करता था कि निंदा करने वाला त्रप्ठो कर जाए कि निंदा उसने की तो ठीक ही की एक आदमी आया है ताकसुसू के पास और वो कहता है कि मैंने सुना है कि तुम बहुत क्रोबी आदमी तो ताकसुसू के पास में डंडा पड़ा वो डंडा उठा लेता और आख बबूला हो जाता और उसके आँखों से आग मिकलने लगती उसके साथी सिश्चों ने संग्या ने कभी उसे जिंदगी में करोज से भरा नहीं देखा था वो भी चेकिट हो गए ताकसुसू के सिश्चों पूसते हैं कि हमने कभी आपको करोज में नहीं देखा तो ताकसुसू ने कहा कि तुमने कभी मुझे मुझे मौके नहीं दिया तुम अगर आखे मुझे कुछे तुम्हें प्रमान जुटा देता क्योंकि अकारण वाद में इतने दूर से चल के आया ये डाप कहने के लिए कि तुम क्रोजी हो तो उसके लिए इतना सा करने में हर्ज भी क्या है वो संतुष्ट हो कर गया और अब उसे दुबारा तकलीफ उठाने की जरुवत नहीं पड़े प्रमांडी हाट में लाउस से इस तरह के व्यक्ति की बात कर रहा और इस तरह के व्यक्ति का नाम ही सन्यासी है तो जीवन में एक दूसरा आयाम कुलना सुरू हो था एक दूसरा